नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का हमारे YouTube channel में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले है, तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको BHU vs Delhi University के बीच में बात करने वाला हूं कि कौन सी यूनिवर्सिटी आपके लिए बेहतर होगी। इसमें हम कुछ चीजों को क्राइटेरिया को लेकर हम बात करने वाले हैं कि इस इस क्राइटेरिया को अगर हम फुलफिल करते हैं, इस पर अगर हम बात करते हैं तो कौन सी यूनिवर्सिटी आपके लिए ज्यादा सुटेबल होगी और कहां पर एडमिशन लेना ज्यादा आपके लिए बेहतर होगा। ठीक है, बहुत बड़ा कंपैरिजन है Delhi University और DU Banaras Hindu University, दोनों अपने में बहुत ज्यादा बेस्ट हैं, तो इसमें कंपैरिजन करना भी एक तुलनात्मक रूप से कंपैरिजन करना सही नहीं है, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो ये बताना भी हमारा एक हक बनता है कि आपके हिसाब से, क्योंकि सब एक जैसा लोग नहीं होता है ना, कोई बहुत ज्यादा अमीर है, कोई बहुत ज्यादा अपने मिडिल क्लास है, तो सबको देख के मैनेज करके चलना पड़ता है। और पढ़ाई को लेकर क्या अंतर आपको दिखाई देता है वो सारा चीजें इस वीडियो में हम बात करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, आपको काफी ज्यादा अच्छा लगेगा और चीजें आपको समझ में भी आ जाएंगी। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, Delhi University और BHU Banaras Hindu University दोनों का शॉर्ट फॉर्म है BHU और DU। ठीक है, जो Delhi University है वो आपको ऑलरेडी आपको पता है कि दिल्ली में स्थित है, और BHU जो है आपके बनारस, वाराणसी, काशी में स्थित है। ठीक है, अगर हम पहले फीस को लेकर बात करते हैं, ठीक है, सबसे पहले हम फीस रखते हैं कि Delhi University के कॉलेजेस में क्या फीस है और BHU University में क्या फीस है, उसको लेकर हम बात कर लेते हैं। देखिए, जब DU के जो कॉलेजेस हैं अगर उसकी हम बात करते हैं तो जनरली अगर बीए की आप पढ़ाई करने जाते हैं, बीएससी की पढ़ाई करने जाते हैं और बीकॉम की पढ़ाई करने जाते हैं, तो बीए का नॉर्मली अगर हम कोई सी कोर्स का फीस देखेंगे तो बारह हजार के लमसम आपका बीए का फीस है। ठीक है, बीएससी का लमसम सत्रह हजार फीस है और बीकॉम का लगभग पंद्रह हजार फीस है। ठीक है, बारह पंद्रह सत्रह हजार लगभग अगर आप वहां से ग्रेजुएशन करते हैं तो ये आपके कॉलेजेस का फीस है, अप्रोक्स इतना आपका कॉलेज का फीस लगता है। अगर हम वही एक BHU की बात कर लेते हैं तो BHU से आप अगर बीए करते हैं, ठीक है, अगर यहाँ से बीकॉम करते हैं और या फिर यहाँ से आप बीएससी करते हैं, तो लमसम आपका जो अप्रोक्स फीस होगा यहाँ पे, यहाँ पे आपको ढाई हजार से लेके साढ़े तीन हजार के बीच में आपका ये तीन तीनों कोर्सेज का लमसम फीस है। ठीक है, अगर हम कुछ कोर्सेज की अगर हम बात करते हैं, अगर जैसे बीएससी एग्रीकल्चर की बात करते हैं तो एक पर्टिकुलर कोर्स का फीस ज्यादा है, साठ से आठ, सात से आठ हजार रुपया है, और वही बीएलएलबी की अगर हम बात करते हैं तो साठ हजार रुपया फीस है। लेकिन ये केवल एक या दो कोर्सेज का ही है, नहीं तो लमसम देखेंगे आप फीस के मामले में तो BHU का फीस जो है कोर्सेज का काफी ज्यादा कम है। लेकिन, लेकिन वही अगर हम DU की बात करते हैं तो DU की फीस काफी ज्यादा है, जैसा कि आप देख सकते हैं बारह हजार, पंद्रह हजार, सत्रह हजार DU के कॉलेजेस का फीस है।
ठीक है। अगर हम इन्वायरमेंट की बात करते हैं तो इन्वायरमेंट देखिए दोनों जगह फ्रेंडली है सब, लेकिन अगर आप डीयू के एनवायरमेंट को देखते हैं तो डीयू में थोड़ा सा हाईटेक इन्वायरमेंट है, लोग मतलब हाई फाई स्टैंडर्ड वाले आपको लोग देखने को मिलेंगे, थोड़ा सा हरियाली है, थोड़ा सा समझ रहे हैं आप ना, काफी ज्यादा थोड़ा सा है। मतलब डीयू में क्या है कि एक दिल्ली कैपिटल है अपना, तो डीयू में हर जगह से लोग आते हैं, समझ रहे हैं आप, मतलब प्रदेश में या फिर कहते हैं अगर पूरे भारत से लोग यहाँ पर आते हैं तो कई तरह के लोग आते हैं, हाईटेक भी आते हैं, मॉडर्न भी आते हैं, थोड़ा सा लो लेवल वाले भी आते हैं, मतलब हर तरह का आपको जो है वहाँ लोग देखने को मिलेगा। लेकिन अगर वही हम BHU की बात करते हैं तो BHU में जो है इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, ठीक है, थोड़ा सा भैया दीदी वाला कल्चर है, भाई बहन वाला कल्चर है, और थोड़ा सा कहते हैं ना कि ग्राउंड लेवल वाला थोड़ा सा कल्चर है, ठीक है। एक तरह से कह सकते हैं कि मान लीजिए अगर ये मेट्रो सिटी हो गया, मेट्रो सिटी थोड़ा सा एडवांस सिटी, एडवांस, तो ये थोड़ा सा मिडिल लेवल का सिटी हो गया, मतलब उतना एडवांस नहीं हुआ है। जैसे मान लीजिए ये, ये ज्यादा नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। अब चलिए अब अगर हम बात कर लेते हैं हॉस्टल्स की, मेन ये हॉस्टल को बात कर लेते हैं। देखिए Delhi University में हॉस्टल्स बहुत ज्यादा ही कम है, बहुत कम ही लोग को हॉस्टल अलॉट हो पाता है, यानी जो हाई रैंक के होते हैं केवल कुछ कुछ लोगों को जो है हॉस्टल मिल पाता है। लेकिन अगर वही BHU की अगर हम बात करते हैं तो BHU में लगभग फिफ्टी से परसेंट लोगों को हॉस्टल मिल जाता है। तो यहाँ हॉस्टल की सुविधा को बहुत ज्यादा है और काफी अच्छी है। हॉस्टल भी अगर हम Delhi University में आप देखेंगे तो मेनली ज्यादातर गर्ल्स को ज्यादा हॉस्टल मिल जाता है, बॉयज के लिए बहुत कम है। बॉयज के लिए तो एकदम बहुत ज्यादा कम, बहुत नाम मात्र के नाम मात्र के लिए जो यहाँ पे हॉस्टल थे, लेकिन वही गर्ल्स के लिए काफी ज्यादा है। हाँ, ये भी है कि Delhi University के जो हॉस्टल थे ना उनका फीस भी बहुत ज्यादा है, लाखों रुपया Delhi University का फीस है, फीस है, करीब एक लाख रुपया तो लगभग इनका फीस लग जाता है सालाना हॉस्टल का। लेकिन अगर वही BHU की अगर बात करते हैं तो BHU के हॉस्टल का फीस बहुत ज्यादा कम है, करीब आपका हॉस्टल का ये पांच हजार से लेके पांच हजार लेके छह हजार तक के बीच में जो है आपके यहाँ BHU के फीस है, ठीक है। अगर वही खाना वाना इंक्लूड कर देंगे तो हमको लगता है चालीस हजार के अप्रोक्स लमसम जो है आपका इतना अप्रोक्स फीस आएगा, ठीक है। अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कैंपस की, ठीक है, तो देखिए Delhi University जो है वो कैंपस नहीं है। Delhi University का अगर हम बात करते हैं तो इनका कैंपस नहीं है, इनका कॉलेज है, तो छिटाया हुआ है, ठीक है। जिसे आप देखिएगा एक कॉलेज यहाँ पर है, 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 तो college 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 जो है बटा हुआ है, ठीक। लेकिन वही अगर आप BHU की हम बात करते हैं तो BHU का खुद का एक अपना कैंपस है, ठीक है। ये कैंपस है और इसी कैंपस के बीच में सारा जो है डिपार्टमेंट है, सारा फैकल्टी है, सारे हॉस्टल्स है, सब कुछ इसी कैंपस में है, ठीक है। ये कैंपस है, ठीक। अब तेरह सौ एकड़ का ये कैंपस है, तेरह सौ पचहत्तर एकड़ का, और इसी में सब कुछ है, सब मिल जाएगा। लेकिन ये आप जो डीयू का देख रहे हैं ना, तो डीयू में एक तो यहाँ कॉलेज है, एक तो यहाँ पे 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 है, सब सारे यहाँ पे कॉलेजेस छिटाए हुए हैं।
ठीक है। अब इसमें जैसे आप सुनते होंगे north campus, south campus, off campus, तो ये सब कैंपस नहीं है, कहने का एक एरिया है, ये नॉर्थ कैंपस का एरिया है और इसमें जितने कॉलेज आ जाए, ये साउथ कैंपस का एरिया है, इसमें जितने सारे कॉलेजेस आ जाएं, ठीक है। ये सारी चीज आपको देखने को मिलेगी। अगर हम बात करते हैं एक्सपेंडिचर को, खर्च, देखिए वो बहुत ज्यादा जरूरी है और हम और आपको ये चीजें लेके चलनी पड़ती है कि क्या हमारा कितना खर्च है, कितना कमाई है, उसको लेके हम बहुत ज्यादा जरूरी है बात करना। तो अगर हम एक्सपेंडिचर की बात करते हैं तो जैसा कि आप सभी को पता है, दिल्ली जो है कैपिटल शहर है, कैपिटल सिटी है आपका, और वहाँ दिल्ली में रहन सहन का खर्च बहुत ही ज्यादा है। अगर आप दिल्ली में जाते हैं तो नॉर्मली अगर आप रूम लेकर एक रूम भी लेते हैं रहने के लिए तो आप समझ जाइए वहां पर रूम आपको पांच हजार से लेके दस हजार तक का तो आपको रूम और फ्लैट वगैरह मिलेगा, ठीक है। ये आपका एक नॉर्मल रूम लेने का खर्च है, ठीक है। उसके बाद खाने पीने का अलग, रहने का अलग, कपड़ा धोने का अलग, लिपस्टिक, मेकअप, काजल, बिंदी वगैरह का अलग, काफी ज्यादा खर्च है, ठीक है। लेकिन वही अगर आप बनारस की बात करते हैं तो बनारस में आपको हजार रुपया का भी रूम मिल जाएगा, दो हजार का भी मिल जाएगा, तीन हजार का भी मिल जाएगा। जैसा आप रूम चाहेंगे वैसा आपको रूम मिल जाएगा। कुछ लोग बोलेंगे हजार कहाँ मिलेगा, तो हजार का चलो तुमको सीर गेट दिलाते हैं, यही सीर गेट है BHU के जस्ट बगल में, वहाँ आपको हजार रुपया तक का भी रूम मिल जाएगा। दो हजार का रूम आपको चित्तूपुर में भी मिल जाएगा और ढाई से तीन हजार को तीन हजार का रूम आपको लंका मिल जाएगा, हैदराबाद गेट मिल जाएगा, हर जगह मिल जाएगा, ठीक है। तो एक्सपेंडिचर, और साथ में आप ये भी देखेंगे तो बनारस में आपको कम पैसा में भी आप अच्छे से आराम से रह सकते हैं, खा पी सकते हैं, यानी उतना कॉस्टली नहीं है। दिल्ली वगैरह में तो कहीं खाली ऑटो में एक बार बैठ गया, दस, दस कदम चल गया, दस रुपये भाड़ा, दस से कम मिलेगा ही नहीं, टेन रुपीज। तो एक्सपेंडिचर हम देखें काफी ज्यादा वहां दिल्ली में आपको देखने को मिलेगा। अगर हम कोर्सेज की बात करते हैं तो देखिए कोर्सेज दोनों जगह बेहतर है, दोनों जगह कोर्सेज चलती हैं, वैरायटी ऑफ कोर्सेज है, चाहे आप डीयू में देखिए, चाहे आप Banaras Hindu University में देखिए, दोनों जगह वैरायटी ऑफ कोर्सेज आपको देखने को मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं फैसिलिटी की, क्या डीयू में क्या फैसिलिटी है, BHU में क्या फैसिलिटी का बात कर लेते हैं। देखिए डीयू में अगर आप एडमिशन लेते हैं तो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट आपको ये मिल जाता है कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं, यूपीएससी एस्पिरेंट हैं, ठीक है, तो आपके लिए डीयू बेस्ट है, आप डीयू में जा सकते हैं, क्योंकि डीयू में एडमिशन लेने के बाद वहां पर जितनी भी बड़ी बड़ी कोचिंग संस्थाएं वगैरह हैं सब कुछ आपको दिल्ली में ही देखने को मिलेगी। BHU के आसपास या फिर बनारस में ऐसी कोई यूपीएससी को लेकर कोई कोचिंग नहीं है, तो आपके लिए डीयू बेस्ट पड़ेगा, क्योंकि वहां पे सब कोचिंग फैसिलिटी है, तो आप साथ में कॉलेज भी कर सकते हो और साथ में आप अपना यूपीएससी का तैयारी भी कर सकते हो। और अधिकतर जितने भी आप देखेंगे यूपीएससी को लोग क्लियर किए हैं, सब दिल्ली की लड़कियां लड़के रहते हैं, ये काफी ज्यादा वहाँ पे एक बेनिफिट मिल जाता है।
वहीं अगर आप BHU की बात करते हैं तो BHU में आप अगर आप फैसिलिटी तो बहुत अच्छा है, सेल्फ स्टडी के लिए आपको BHU बेस्ट है, आप अपना पढ़ाई कर सकते हो। लेकिन बस यही है कि यहाँ पर यूपीएससी का जो है कोचिंग वगैरह नहीं मिल पाता है और ना ही यहाँ पर यूपीएससी का माहौल आपको देखने को मिलेगा, जाहिर सी बात है, क्योंकि बनारस में ऐसा कोई यूपीएससी का ना ढंग की कोचिंग आपको देख है और ना आपको यूपीएससी का ऐसी इन्वायरमेंट क्रिएट किया गया है जहाँ पर आप पढ़ सकें, ठीक है। और इन्वायरमेंट क्रिएट करना बहुत बड़ी बात है, वो सबकी बस की बात नहीं है कि लोग इन्वायरमेंट क्रिएट कर लें, तैयारी भी कर लें, सब कुछ। हाँ, अगर आपके अंदर ये पोटेंशियल है कि आप अपना ऑनलाइन स्टडी कर सकते हो, यहाँ एडमिशन लेके हम ऑनलाइन तैयारी करें सेल्फ स्टडी, तो आप कर सकते हो, बेहतर है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन बाकी कोचिंग वगैरह का सहारा लेना हो और इन्वायरमेंट चाहिए हो, माहौल चाहिए हो, तो आपके लिए डीयू में वो चीज़ आपको देखने को मिलेगा। कुछ और पॉइंट पर देखिए हम बात कर लेते हैं, जैसे कि प्लेसमेंट को लेकर हम बात कर लेते हैं। देखिए प्लेसमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लेसमेंट के मामले में नो डाउट आपका डीयू बेस्ट है, क्योंकि डीयू के कॉलेजेस काफी अच्छे अच्छे हैं और यहाँ प्लेसमेंट बहुत अच्छा होता है, क्योंकि अच्छी अच्छी कंपनियां आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, लाखों रुपए का पैकेज आपको यहाँ पे मिल जाता है। BHU में अगर आप देखेंगे तो प्लेसमेंट के मामले में उतना अच्छा यहाँ का प्लेसमेंट नहीं है, ठीक ठाक प्लेसमेंट है। अगर आपके अंदर प्रतिभा टैलेंट है तो आप प्लेसमेंट पा सकते हैं, लेकिन as compare to DU BHU में कम है। डीयू में आपको प्लेसमेंट काफी ज्यादा बेहतर और बेस्ट देखने को मिलेगा, चाहे आप एमबीए के सेक्टर में देख लीजिए या किसी भी कोर्स में देख लीजिए। और हकीकत बात है, जितने भी मल्टीनेशनल कंपनियां हैं आप देखेंगे सब उधर ही दिल्ली साइड में ही हैं, तो आप प्लेसमेंट आराम से मिल जाती है और आपके अंदर एक पोटेंशियल आ जाता है, एक्सपोजर आ जाता है, चीजों को सीखने का ललक हो जाती है, ये चीजें आपको देखने को मिल जाती है। हॉस्टल के बारे में हमने आपको ऑलरेडी बात कर लिया, तो अब कोई बात करने की जरूरत नहीं है। हाँ, बस ये कि हॉस्टल के मामले में BHU बेस्ट है, क्योंकि आप देखिएगा BHU जो है ना एशिया का लार्जेस्ट रेसिडेंशियल यूनिवर्सिटी है। यहाँ पे मतलब चालीस हजार बच्चे पढ़ते हैं, जिसमें बीस हजार बच्चों को तो खुद आवासीय यही मेन कैंपस के बीच में रहते हैं, बीस हजार बच्चे, तो आप समझ सकते हैं कितना वो है इसकी। अगर हम बात कर लेते हैं डिस्टेंस की, तो देखिए अगर आप डिस्टेंस देखेंगे तो ये डिपेंड करता है कि आपके घर कहाँ पे है, ठीक है। अब मान लीजिए कि कोई बच्चा अगर यूपी बिहार में रह रहा है तो उसके लिए BHU काफी ज्यादा पास पड़ेगा और बेस्ट पड़ेगा, मतलब रह सकता है। लेकिन अगर मान लीजिए कोई बच्चा दूर है, मतलब दिल्ली के आसपास है, तो उसको डीयू बेस्ट पड़ेगा। लेकिन देखिए एक चीज ये भी आप देख लीजिएगा कि कौन सा आपके लिए सूटेबल लग रहा है, ठीक है। अगर आपके पास अच्छा खासा पैसा रुपया है कि आप बाहर अपने बच्चे को भेज सकते हैं, ठीक है, तो आप डीयू भेज सकते हैं। और अगर आप मिडिल क्लास के हैं, खर्च उतना अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो आप BHU भेज सकते हैं, ठीक है। अगर हम एक्सपोजर की बात करते हैं, देखिए एक्सपोजर भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो एक्सपोजर किस पे डिपेंड करता है? इन्वायरमेंट पे, माहौल पे, क्या क्या चीजें आपको मिल रही है। तो नो डाउट देखिए एक्सपोजर के मामले में आपका डीयू बेस्ट पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा एक्सपोजर, बहुत एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज होती रहती है, तो यहाँ पर आप आराम से ये चीजें आप पा सकते हैं। पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए भी डीयू आपके लिए बेस्ट है, ठीक है। थोड़ा सा हाईटेक है ना, तो एक्सपोजर तो मिलेगा ही, तो ये चीज आपके लिए बेस्ट है। जबकि BHU में एक्सपोजर उतना नहीं है, हाँ, वो तो क्लियर है, इसके बारे में क्या ही बात करूं। BHU में उतना आपको एक्सपोजर नहीं मिलेगा, पर DU में आपको एक्सपोजर काफी ज्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। ये कुछ चीजें थी जिसपे मैंने आपको कंपैरिजन कर कर दिखा दिया, बता दिया, समझा दिया, और आप खुद अब इतना बेहतर हैं, चूज कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सा ज्यादा सही है। जो भी आपको सही लगता है आप उसमें एडमिशन लग सकते हैं। दोनों यूनिवर्सिटी अपने में बेस्ट है। अगर एनआईआरएफ रैंकिंग की भी अगर हम बात कर लेते हैं, ठीक है, तो एनआईआरएफ रैंकिंग अगर हम बात करेंगे तो एनआईआरएफ तो DU की जो रैंकिंग आई थी हमको लगता है थर्टीन प्लस थी, यानी तेरह या चौदहवा कुछ था, जबकि BHU की रैंकिंग तीसरी है, ठीक है, ऑल ओवर इंडिया मतलब पूरे ये रैंकिंग है तेरहवीं और ये तीसरी, ठीक है। तो ये रैंकिंग पे मत जाइए, आपको जो यूनिवर्सिटी बेस्ट लगती है उस पर आप जाइए। उसमें बहुत सारी क्राइटेरिया होती है, आपको देखना होता है कि आप किस पे सूटेबल बैठ रहे हो। बहुत लोगों को फीस होता है, मान लीजिए हम मिडिल क्लास हैं, हम नहीं अफोर्ड कर पाएंगे कि हम इतना फीस दे पाएंगे, तो हमारे लिए BHU बेस्ट है। अगर आप इन्वायरमेंट देखना चाहते हैं कि कहाँ का ज़्यादा हमको इन्वायरमेंट देखना है, हमको इन्वायरमेंट आपके लिए DU बेस्ट है। हॉस्टल अगर आपको मेन उसमें रखते हैं तो आपके लिए BHU बेस्ट है, क्योंकि हॉस्टल BHU में ज़्यादा है, यहाँ पर हॉस्टल भी मिल जाता है। और कैंपस अगर देखते हैं तो BHU का कैंपस है। एक्सपेंडिचर अगर आप देखिएगा, खर्च अगर आप ज़्यादा कर सकते हैं, पैसा रुपया आपके पास है तो आपके लिए DU बेस्ट है। अगर खर्च उतना नहीं कर सकते तो आपके लिए BHU बेस्ट है। अगर कोर्सेज की अगर बात करते हैं तो दोनों जगह वैरायटी ऑफ कोर्सेज है। फैसिलिटी की अगर हम बात करते हैं, अगर आप देखते हैं तो फैसिलिटी आपके लिए DU में ज़्यादा है और BHU में फैसिलिटी थोड़ा सा आपको कम मिलेगी। हालांकि ऐसा नहीं है कि पढ़ाई के मामले में फैसिलिटी कम मिलेंगे, यहाँ भी फैसिलिटी है, सब कुछ है। बस मैं थोड़ा सा वो बोलता हूँ ना, एक्स्ट्रा करिकुलर वगैरह अगर चीज़ें आप इंक्लूड करते हैं तो उसके लिए। प्लेसमेंट की अगर हम बात करते हैं तो आपके लिए DU बेस्ट है, आप DU जा सकते हैं। हॉस्टल्स के लिए आप तो BHU ही बेस्ट है। और डिस्टेंस आपके घर पर डिपेंड करता है कि घर का कहाँ पे है, कितना दूरी है, आप कितना दूरी आप जा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे माता पिता भी होते हैं तो वो चाहते हैं कि हमारा बच्चा हमारे यहाँ का तारा है तो बहुत ज़्यादा दूर ना जाए, तो दूर नहीं भेजना चाहते हैं। तो जो अभी है आपके लिए बेस्ट लगेगा, अगर आप भेजना चाहें तो दिल्ली भेज सकते हैं, नहीं तो BHU भेज सकते हैं। जो आपको पास पड़े, जहाँ पढ़ाना चाहे वहाँ पढ़ा सकते हैं। एक्सपोजर के मामले में आपका बी एच DU बेस्ट है। बाकी एनआईआरएफ रैंकिंग के बारे में जो गवर्नमेंट निकालती है उसमें आपका BHU बेस्ट है। तो ये कुछ क्राइटेरिया थे जिसके बारे में मैंने आपको बात किया और क्लियर कर दिया है कि कौन सी यूनिवर्सिटी आपको जो सुटेबल लगती है आप उसमें जा सकते हैं। मैं ये नहीं कहूंगा कि कौन सी यूनिवर्सिटी ज़्यादा बेस्ट है, Delhi University बेस्ट है कि BHU बेस्ट है। दोनों अपने आप में यूनिवर्सिटी टॉप लेवल की हैं, दोनों अपने आप में अच्छी हैं, जिसमें भी आपको अच्छा लगता है उसमें आप जाइएगा, ठीक है। ये यहाँ पर मैंने कोई भी बायसनेस नहीं किया है कि ना मैं बहुत ज़्यादा BHU को प्रीफर करूँ या फिर बहुत ज़्यादा DU को प्रीफर करूँ, किसी का नहीं, एकदम जेन्युइन है। जो चीज़ें मुझे लगा वो चीज़ें मैंने आपको बात किया, वो बताया है। तो जो भी आपको चीज़ें सही लगती है उसमें आप जा सकते हैं, ये आपका खुद का डिसीजन है, ठीक है।
और कोई यूनिवर्सिटी के बीच में अगर आप जानना चाहते हैं कि इसमें क्या अंतर है, जैसे मान लीजिए अगर DU वर्सेस इलाहाबाद जानना चाहते हो या फिर BHU university versus Allahabad university के बीच में जानना चाहते हो तो भी मैं उनके बीच में कंपैरिजन करके आपको बता दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और ऐसे ही नए नए अपडेट्स के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइए। हर हर महादेव।